हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Cinema Graphics में। और आज मैं हाजिर हूँ एक नई मूवी की एक्सप्लेनेशन लेकर जिसका नाम है Eight Legged Freaks. ये मूवी 2002 में आई थी जो कि एक Horror Sci-fi Movie है और इसकी IMDb rating है 5.4 आउट ऑफ 10। अगर आपको ये हिंदी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे वीडियोस की हर नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। और हमारी इंस्टाग्राम आईडी की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो जाइए और उसे फॉलो कीजिए ताकि हमारे वीडियोस की हर अपडेट्स आपको वहां पर भी मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं मूवी की तरफ। मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक आदमी को दिखाया जाता है जिसका नाम था हार्लन। वो एक रेडियो जॉकी होता है जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़नी कमेंट्री करके लोगों को हंसाता था। और हमें बाद में एक ट्रक को दिखाया जाता है जो कि केमिकल्स के ड्रम से लोडेड था। अचानक से उस ट्रक के सामने एक खरगोश आ जाता है जिसकी वजह से उस ट्रक का बैलेंस खो जाता है और एक केमिकल का ड्रम उसी नदी में गिर जाता है। नेक्स्ट डे हमें एक आदमी को दिखाया जाता है जिसका नाम था जॉनशुआ। उसे स्पाइडर्स बहुत पसंद थे, इसलिए वो तरह तरह के स्पाइडर्स को पसंद करता था और उन्हें पालता था। अब वो उनके खाने के लिए कुछ कीड़ों को इकट्ठा कर रहा था और वो उसी नदी के पास से उन कीड़ों को चुन रहा था। जॉनशुआ मकड़ियों के लिए खाना इकट्ठा करके घर जाता है और उन्हें खिलाने लगता है। एक बात हम यहाँ पे नोटिस करते हैं कि जैसे जैसे मकड़ियाँ खाना खा रही थी वो साइज़ में बड़ी होती जा रही थी। अब हमें एक बच्चे को दिखाया जाता है जिसका नाम था माइक और उसे भी स्पाइडर्स बहुत ज़्यादा पसंद थे, इसलिए वो जॉनशुआ के पास आकर उन्हें देखता है। लेकिन इसी बीच एक केज से एक मकड़ी बाहर आ जाती है जिसके बारे में इन दोनों को पता नहीं चल पाता। ये दोनों स्पाइडर्स को देख ही रहे होते हैं कि तभी माइक का वॉच अलार्म बज जाता है और उसका जाने का वक्त हो जाता है और वो वहाँ से चला जाता है। जब जॉनशुआ वापस आकर देखता है तो कहता है कि एक केज तो खाली है और उसमें मकड़ी नहीं थी। जॉनशुआ अपसेट होकर उस मकड़ी को ढूंढने लगता है, लेकिन तभी हमें दिखाया जाता है कि वो मकड़ी जॉनशुआ की पीठ पर है। वो मकड़ी ऊपर साइड चल रही होती है और अब जॉनशुआ की गर्दन के पास पहुंच जाती है और उसे बहुत तेज़ काट लेती है, जिसकी वजह से जॉनशुआ को पेन होने लगता है और वो उस मकड़ी को हटाने की कोशिश करता है। लेकिन इसी दौरान बाकी सारे जार्स भी टूट जाते हैं और सारी मकड़ियाँ वहाँ से आज़ाद हो जाती है। सारी मकड़ियाँ बाहर आकर उस पर हमला कर देती हैं, जिस वजह से जॉनशुआ की मौत हो जाती है। कुछ दिन बीत चुके थे और अब हम देखते हैं कि माइक फिर से जॉनशुआ के पास आ रहा था, लेकिन उसे रास्ते में डीपीटी पीट और उसकी माँ सेरिफ जैन मिल जाती है, जो कि उसे बताती है कि यहाँ पर पानी जहरीला हो चुका है कुछ टॉक्सिक वेस्ट की वजह से, इसलिए इस नदी से दूर रहना। और जब वो उसे पूछती है कि वो कहाँ जा रहा है तो माइक कहता है जॉनशुआ के पास।
इसलिए उसकी माँ उसे वहाँ जाने से मना कर देती है और उसे घर के अंदर ले आती है। घर पहुंचने के बाद माइक फिर से जॉनशुआ को कॉल करता है, लेकिन जॉनशुआ मर चुका था, इसलिए कोई भी कॉल पिक नहीं करता। अब हमें एक मॉल को दिखाया जाता है जिसका नाम था प्रॉस्पेरिटी मॉल, जहाँ पे शहर के लोगों की ज़मीन के बारे में मीटिंग हो रही थी और उस मॉल का मेयर बेड कहता है कि इन ज़मीनों को बेच दो क्योंकि उनके नीचे माइंस हैं। लेकिन कुछ लोगों को ऐसा लगता था कि उन माइंस के अंदर सोना है, इसलिए वो उन्हें नहीं बेचना चाहते थे। वहीं पर हम एक आदमी को देखते हैं जिसका नाम था क्रिस। वो बेचने से मना कर देता है अपनी ज़मीन को और वहाँ से जाने लगता है। अब हमें एक हस्बैंड वाइफ को दिखाया जाता है जिनका नाम था डिप्टी पीट और हैना। उनके घर में भी एक स्पाइडर घुस जाता है और उनकी पालतू बिल्ली को मार डालता है, जिसे देखकर ये लोग डर जाते हैं और स्पाइडर बहुत ही बड़े साइज़ का अब हो चुका था। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि माइक छुप कर जॉनशुआ से मिलने जाता है और वहाँ पर जाकर देखता है कि हर तरफ जाले लगे हुए थे और स्पाइडर्स भी गायब थे, जिसे देखकर वो थोड़ा डर जाता है और उन्हें ढूंढने लगता है। जैसे ही वो अंदर जाता है उसे एक बड़े से स्पाइडर का लेग मिलता है जिसे वो अपने पास रख लेता है और तभी वो देखता है एक बहुत बड़ा सा स्पाइडर उसकी तरफ आ रहा है, जिसे देखकर वो डर जाता है और वहाँ से भागने लगता है। क्रिस सैम के घर जाता है और उसे फ्लावर्स देता है और उसके साथ घूमने के लिए बोलता है। और जब हम देखते हैं कि माइक भाग रहा होता है, उसे रास्ते में क्रिस मिल जाता है जो कि उसे लिफ्ट देता है। क्रिस उसके हाथ में मकड़ी का लेग देखकर पूछता है कि ये क्या चीज़ है। तब माइक उसे बताता है कि ये एक मकड़ी का पैर है जो कि बहुत ही बड़ी थी साइज़ में, मैंने उसे देखा। लेकिन इन सब बातों में क्रिस यकीन नहीं करता और उसकी बातों पर ध्यान तक नहीं देता। अब माइक अपने घर पहुंचता है और अपनी मॉम से भी सारी बातें बताता है, लेकिन वो भी उसकी बातों पर बिलीव नहीं करती। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वेड के ऑस्ट्रिचेस को स्पाइडर एक एक करके शिकार बना रही थी और उन्हें खा रही थी। वेड को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। तभी हमें एक आदमी को दिखाया जाता है जो कि माइन में काम कर रहा था और पानी पाइप से ना आने के कारण वो अपने मुंह से पानी को खींचने की कोशिश करता है, लेकिन उसके मुंह के अंदर बहुत सारी मकड़ियाँ भर जाती हैं और जब वो अपना मुंह खोलता है तो बहुत सारी मकड़ियाँ उसके मुंह से बाहर आने लगती हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा क्रीपी सीन था। और तभी वहाँ पर एक बड़ी सी मकड़ी आकर उसे जान से मार डालती है। अब हम देखते हैं कि वेड का बेटा ब्रैक और सारिफ सैन की बेटी एसली दोनों किस कर रहे होते हैं और रिलेशन में होते हैं। जैसे ही ब्रैक उसके करीब आने की कोशिश करता है तो एसली उसे शॉक दे देती है और कार से बाहर फेंक कर चली जाती है। तभी ब्रैक नोटिस करता है कि बहुत सारी मकड़ियाँ जो कि साइज़ में बहुत बड़ी हैं वो उसी की तरफ आ रही हैं।
तभी ब्रैड और उसके फ्रेंड्स वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन ब्रैड के सारे फ्रेंड्स मारे जाते हैं और मकड़ियाँ उन्हें खा लेती हैं, लेकिन किसी तरह से ब्रैड वहाँ से बच के बाहर निकल जाता है। मकड़ियाँ साइज़ में बहुत ज़्यादा बड़ी हो चुकी थी, इसलिए उन्हें और भी ज़्यादा भूख लग रही थी और अब वो इंसानों का शिकार कर रही थी। हम देखते हैं कि मकड़ियाँ माइंस के अंदर अपना घर बना लेती हैं। एक मकड़ी माइंस के रास्ते के द्वारा क्रिस के घर तक पहुंच जाती है और उसके डॉग को भी मार डालती है और माइन के अंदर घसीट कर ले जाती है, जहां से उसके घर का रास्ता था। अब क्रिस की आंटी उस डॉग को ढूंढते हुए उस माइन के अंदर चली जाती है, जहां पर उस पर एक स्पाइडर हमला कर देता है और वो चीखने लगती है। क्रिस जब घर आता है तो उसे एक मकड़ी का लेग मिलता है और उसे माइक की बातें याद आ जाती हैं और उसकी बातों पर बिलीव होता है। तभी क्रिस माइक के पास उसके घर जाता है और उसे वही मकड़ी का लेग दिखाता है। माइक कहता है कि ये तो पहले वाले से भी बड़ा है, इसका मतलब ये है कि उनका साइज़ बड़ा हो रहा है और उनकी भूख भी बढ़ रही है, जिस वजह से अब वो इंसानों को मार रहे हैं। वो दोनों बात ही कर रहे होते हैं, तभी अचानक से अंदर से एशली के चिल्लाने की आवाज़ आने लगती है। जब वो सब रूम में जाकर देखते हैं तो एशली को जाल से बांध रखा था मकड़ी ने और उसे मारने ही वाला था। तभी क्रिस उसे बचाने के लिए मकड़ी को मारने जाता है, लेकिन मकड़ी उसे भी अपने जाल में फंसा लेती है। तभी सैम अपनी शॉटगन से उस मकड़ी को मार डालती है और सभी को बचा लेती है। सभी लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए थे और सैम को भी अब डेंजर का एहसास हो चुका था। वो डिप्टी पीट को कॉल करके सारे हथियारों को घर लाने को बोलती है और वो सोचती है कि इस शहर के सारे लोगों को कैसे अलर्ट किया जाए। तभी माइक को एक आइडिया आता है और वो कहता है कि रेडियो की मदद से। तभी सैम रेडियो स्टेशन जाने लगती है। रास्ते में वो देखती है कि स्पाइडर्स ने पूरे शहर में आतंक मचा रखा है। वो लोग किसी तरह से रेडियो स्टेशन पहुंच जाते हैं जहां पर हेरलन काम करता था। जी हाँ, हेरलन वही आदमी है जिसे हमने मूवी की स्टार्टिंग में देखा था। सैम हेरलन की मदद से सारे शहर वालों को इन्फॉर्म कर देती है उन मकड़ियों के बारे में। वो कहती है कि अगर सभी लोगों को अपनी जान बचानी है तो प्रॉस्पेरिटी मॉल आ जाएं। वो वहाँ आने के लिए इसलिए बोलती है क्योंकि वहाँ की दीवारें बहुत ज़्यादा टफ थी और सभी लोग वहाँ पर सेफ़ रहते। इन्हीं सब के दौरान उन पर एक स्पाइडर हमला कर देता है, जिससे डर कर वो लोग वहाँ से जाने लगते हैं। सारे शहर वालों को ये सब कुछ एक मजाक लग रहा था और हेरलन को भी। जब वो लोग देखते हैं कि मकड़ी उनकी तरफ आ रही है तो वो लोग भी मॉल की तरफ भागने लगते हैं। किसी तरह से क्रिस और सैम बचकर मॉल पहुंच जाते हैं, लेकिन मकड़ियाँ भी उनका पीछा कर रही थी और उन पे हमला कर रही थी। लेकिन सभी लोग बहुत ज़्यादा डट कर सामना करते हैं और उस मॉल के अंदर कुछ लोग चले जाते हैं, लेकिन कुछ बाहर ही रह जाते हैं।
उस मॉल का मेयर वेड कहता है कि किसी ने हमारी मदद नहीं की तो हम लोग बच नहीं पाएंगे, इसलिए हमें आर्मी की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन तभी सैम कहती है कि सारी टेलीफोन लाइंस बंद हैं और वो लोग उनसे कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे। तभी वेड कहता है कि उसके पास एक सेल फ़ोन है जिसमें सिग्नल नहीं आ रहा है। सिग्नल के लिए उन्हें छत पर जाना होगा, जिसके लिए क्रिस और हार्लन छत पर जाते हैं और माइक जाते वक्त क्रिस को एक परफ्यूम देता है और कहता है कि वक्त आने पर उसे यूज़ कर लेना, ये स्पाइडर की सूंघने की शक्ति को कुछ देर के लिए ख़राब कर देगा। अब हम देखते हैं कि क्रिस और हार्लन छत पर पहुंच चुके थे और क्रिस टावर पर चढ़ता है और सिग्नल उसे मिल जाता है। वो कॉल करता है और कहता है कि उसे अर्जेंट आर्मी फोर्स चाहिए, लेकिन वहां पर कोई भी उसकी बात को सीरियस ना लेकर कॉल को कट कर देता है। प्रॉस्पेरिटी मॉल का शटर तोड़कर बड़ी वाली मकड़ी अंदर आ जाती है, जिसकी वजह से अब सारी मकड़ियां उस मॉल के अंदर आ जाती हैं और सभी पर हमला करने लगती हैं। और हम छत में देखते हैं कि हार्लन क्रिस को बचाने के लिए उन मकड़ियों को डिस्ट्रैक्ट करता है और छत से कूद जाता है, जिस वजह से क्रिस बच जाता है। अब एक जगह सब लोग इकट्ठे होते हैं और प्लानिंग करने लगते हैं कि इन मकड़ियों से कैसे बचना है। सभी लोग डिसाइड करते हैं कि वो लोग माइन के रास्ते से यहाँ से जाएंगे, लेकिन उन्हें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि वहाँ पर मकड़ियों ने अपना घर बना रखा है। जब वो लोग वहाँ से जा रहे होते हैं तो एक स्पाइडर उन पर हमला कर देता है, जिसकी वजह से ये लोग रुक जाते हैं और दूसरी साइड से जाने लगते हैं, जहाँ पर उन्हें कई सारी डेड बॉडीज़ देखने को मिलती हैं जो कि जाल से ढकी हुई थी। तभी माइक कहता है कि इन डेड बॉडीज़ को खाया नहीं गया है, मतलब कि ये सारी बॉडीज़ बड़े वाले स्पाइडर के लिए हैं। तभी हम देखते हैं कि एक जाल के अंदर वेड कैद था और वो ज़िंदा था। उसे ज़िंदा देखकर ये लोग उसे छुड़ा लेते हैं। तभी क्रिस कहता है कि क्या पता उसकी आंट भी ज़िंदा हो और वो माइंस के अंदर जाकर उन्हें ढूंढ लेगा। जब वो जा रहा होता है तो उसके जाने से पहले सैम क्रिस का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है उसे किस करके। तभी क्रिस को एक आइडिया भी आता है, क्योंकि उन माइंस के अंदर मीथेन गैस भरी हुई थी पूरी तरह से। वो सैम से कहता है कि तुम बाहर जाकर जनरेटर को ऑन कर देना। ये बात किसी को भी समझ में नहीं आती, लेकिन अब सभी लोग वहाँ से बाहर जा चुके थे और क्रिस अंदर जाकर अपनी आंट को भी ढूंढ लेता है और उन्हें लेकर वहाँ से निकलने लगता है। लेकिन तभी एक बहुत बड़ा सा स्पाइडर उसके सामने आकर उन पर हमला करने वाला होता है। उस स्पाइडर का साइज़ बहुत ही ज़्यादा बड़ा था, जिसे देखकर वो दोनों बहुत बुरी तरह से डर जाते हैं। तभी क्रिस को उस परफ्यूम की याद आती है जो कि उसे माइक ने दिया था। वो उसको उसके ऊपर स्प्रे कर देता है, जिसकी वजह से उस स्पाइडर की स्मेल करने की शक्ति कुछ देर के लिए ख़राब हो जाती है और इसी बात का फ़ायदा उठाकर वो दोनों वहाँ से निकल जाते हैं। जाने से पहले क्रिस एक बल्ब को तोड़कर उसमें स्पार्क पेपर लगा लेता है ताकि जब जनरेटर ऑन हो तो वो जल जाए और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बड़ा ब्लास्ट हो जाए और वो लोग वहाँ से निकलने लगते हैं।
सैम और सभी लोग बाहर आ चुके थे और वो लोग अब जनरेटर को ऑन कर देते हैं, जिस वजह से अंदर बहुत ही बड़ा ब्लास्ट होता है माइन के अंदर। लेकिन सही समय पर क्रिस और उनकी आंट भी बाहर आ जाते हैं और सारे स्पाइडर्स अंदर मारे जाते हैं और सारे शहर के लोग बच जाते हैं और मूवी का यहीं पर डी एंड हो जाता है। अगर आपको ये हिंदी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे वीडियोस की हर नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और हमारी इंस्टाग्राम आईडी की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो जाइए और उसे फॉलो कीजिए ताकि हमारे वीडियोस की अपडेट्स आपको वहां पर भी मिलती रहे। Thank you.